नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, drdo फिर से मिसाइलों के टेस्ट का सिलसिला शुरू करने जा रहा है और कल मैंने आपको बताया था कि drdo एक ऐसी मिसाइल को बना रहा है जो चीनी एयरक्राफ्ट कैरियर पर भी परमाणु हमला कर उसे डुबा देगी। और अब drdo यही नहीं रुकने वाला और खबर है कि drdo ने बंगाल की खाड़ी में एक नोटैम वार्निंग को जारी किया है। और जो मेरी वीडियो रेगुलर देखते हैं उन्हें पता ही होगा कि नोटैम वार्निंग होती क्या है, लेकिन जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं शॉर्ट में बता दूं कि नो टाइम वार्निंग तभी दी जाती है जब drdo अपने हथियार या मिसाइलों को टेस्ट करता है और उस एरिया में किसी भी तरह के ड्रोन, एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर या फिर फाइटर जेट उड़ने पर वार्निंग दी जाती है कि इस एरिया में मिसाइल टेस्ट होने जा रहा है और हेलीकॉप्टर, फाइटर जेट या ड्रोन नो टाइम एरिया से दूर उड़ान भरें ताकि किसी भी दुर्घटना से बचा जा सके। और इस बार drdo बहुत ही महत्वपूर्ण मिसाइल का टेस्ट करने जा रहा है और ये मिसाइल इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये मिसाइल जब भारतीय वायुसेना में शामिल होगी तो भारतीय एयरफोर्स की ताकत बढ़ना लगभग तय मानिए। और ये मिसाइल इतनी ज्यादा खतरनाक है, इसका अंदाजा आप इसकी स्पीड से लगा सकते हैं। ये मिसाइल आवाज से चार गुना तेज रफ्तार से उड़ान भरने में सक्षम है, यानी कि यह मिसाइल 4.5 mac की स्पीड से उड़ान भर सकती है और 5600 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से जब यह मिसाइल किसी भी फाइटर जेट पर हमला करेगी तो दुश्मन लड़ाकू विमानों के पास इस मिसाइल से बचने का समय नहीं होगा। इतनी ज्यादा घातक इसकी स्पीड होगी और इस मिसाइल की रफ्तार ही इसे खास मिसाइल बना देती है। वहीं बात करूं कि यह मिसाइल कितनी दूरी तक मार करेगी तो दोस्तों ये मिसाइल 160 किलोमीटर तक किसी भी लड़ाकू विमान को मार कर गिराने में माहिर होगी। और आपको बता दूं कि इस मिसाइल के लिए रेंज मैटर नहीं करेगी। अब आप लोग कहेंगे कि वो क्यों, तो आपको बता दूं रेंज इसलिए मैटर नहीं करेगी क्योंकि ये मिसाइल एक air to air missile है, यानी कि इस मिसाइल को फाइटर जेट से दागा जाएगा किसी दुश्मन फाइटर जेट पर और ये मिसाइल फाइटर जेट में लगी रहेगी। और फाइटर जेट की मदद से मान लो कोई लड़ाकू विमान हमसे 500 किलोमीटर दूर है तो इस कंडीशन में लड़ाकू विमान इस मिसाइल को 400 किलोमीटर की दूरी पर पहुंचने पर इसे फायर करेगा। इसलिए इस मिसाइल के लिए रेंज मैटर नहीं करती है। लेकिन इस मिसाइल का drdo एक और वेरिएंट बना रहा है जिसकी रेंज भी बढ़ाई जाएगी और धीरे धीरे करके drdo इसकी रेंज को बढ़ाता रहेगा। अब आपको बता दूं कि इस मिसाइल का नाम है अस्त्र मार्क टू और इस मिसाइल की एक और खासियत है, यह मिसाइल अपने दुश्मन को ढूंढकर उन्हें बर्बाद करती है। और इस मिसाइल के बनते ही भारत हवाई युद्ध के मामले में चीन और पाकिस्तान से आगे निकल जाएगा, क्योंकि इस मिसाइल को बनाना इतना आसान नहीं है। बहुत से देश ऐसे भी हैं जो लड़ाकू विमान तो बना चुके हैं, लेकिन लड़ाकू विमान में लगने वाली air to air missile को नहीं बना पाए हैं। और अब आप समझ गए होंगे कि इस मिसाइल को बनाना कितना मुश्किल भरा काम है। और ये जो नोटैम जारी हुआ है 26 से 27 फरवरी के बीच, और इस नोटैम का जो एरिया है वो है 170 किलोमीटर। और drdo इसी 26 से 27 तारीख के बीच अस्त्र मार्क टू का टेस्ट करेगा सुखोई थर्टी एम के आई फाइटर जेट से। और इस मिसाइल के सफल टेस्ट होते ही इस मिसाइल को इसी साल भारतीय वायुसेना में भी शामिल कर लिया जाएगा। और इस मिसाइल के भारतीय वायुसेना में शामिल होने से भारत हवाई युद्ध के मामले में चीन पाकिस्तान से और आगे निकल जाएगा। अब आप लोगों का क्या कहना है इस अस्त्र मार्क टू पर कमेंट में ज़रूर बताएँ और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि इस मिसाइल से जुड़ी खबरें या टेस्ट पर आपको अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद।